हम लोगों ने देखा है कि तमाम राजनेतिक निल्ड़जता को लांगते हुए चुनाओ के दिन एक परंपरा सा बन गया थी प्रदामंस्री उसे राज में आकर चुनाओ प्रचार करते हैं आज भी वो आयते जम्मुआ में और आज जम्मुआ में उनका जो सभास सल था जिसका चैपरसीटी पचास हजार का था वहां पर लगबग 25 प्रतीशत जगत खाली था चालिस मिनट उनको भाषन देना था लेकिन इतना हताश और इतना पराजित मन से उन्होंने भाषन दिया कि 20 मिनट में ही अपनी भाषन समाप्त कर दिया यह जम्वा की स्थिती थी उनका आज का भाषन भी बहुत बहुत था कोई तथ्य नहीं जो हजारी बाग में बोल कर गए थे लग रहा उसी को दोरा रहे मायूस्त सा चेहरा था वो समझ गए थे कि आप संकेत देरा जारकर्ण के मंदाता गए उनके बगल में ही बैठे थे मानने मुखे मंतिर जी बड़ा लंबा लंबा ढिंग आकते थे कि 2018 तक हम यदे सबके घर में मिलनी नहीं पहुंच आएंगे तो चुनाओं में भोट मानने नहीं आएंगे लेकिर अब वो सारवें इनके मंद से बोलना शुरू करते है बीस सो बीस तक मुटब दो हजार बीस तक हम बिजली और पानी पहुंचाने का काम